जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आसा करता हूँ के भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे दोस्तों, आज मैं आपको अंकों का एक ज़ादू उपाय बताने वाला हूँ ये उपाय इतना चमतकारी है कि इस उपाय से आप जो कोई भी कारे करना चाहेंगे उस कारे में आपको अत्यनत सफलता मिलेगी साथ ही साथ जब धन से संबंदित कोई कारे करते हैं पेसों से संबंदित कोई कारे करते हैं तो ये उपाय आपको सो गुना लाब दिलाता है काफी चमतकारी उपाय है ये उपाय अंकों के साथ-साथ आपके भाव से भी चुड़ा हुआ है आप जिस तरह से अपने मन में जैसे आपके भाव आते हैं कभी कभार आपने देखा होगा कि बेठे बिठा है आप कोई reason नहीं होता कोई कारण नहीं होता इसके बावजूद भी आप प्रशन हो जाते हैं कई दफे बिना कारण अकारण ही मन दुखी हो जाता है क्योंकि मन के भीतर कुछ न कुछ ऐसे भाव चलते रहते हैं जो एकदम से उपर सत्व पर आ जाते हैं तब वो दिखाई देते हैं कि आप दुखी हैं या आप प्रशन हैं ये प्रोसेस काफी लंबे समय तक चलता रहता है जिसकी आपको भनक नहीं लगती है ये औचेतन मन में चलने वाली क्रिया है जब सत्व पर आती है सपाटी पर आती है उपर आती है तब मनुष्य को इसके बारे में मालुम चलता है तो ऐसा ही एक उपाए आज में आपको बताने वाला हूँ जो आपके अचेतन मन से जुड़ा हुआ है अंकों से जुड़ा हुआ है और जो आपको अत्यदी कलाब दिलाने वाला है तो दोस्तो संपुर उपाए बताने से पहले में आपको बता दू कि यदि आप हमारी चैनल में नए हैं तो हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचिनतम गुरंतों में छुपे हुए कई ऐसे गूड रहसे हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं तो आप भी इसी तरह की जानकारी में रूची रखते हैं तो अभी हमारी चैनल को सब्सक्राइब प्र लीजिए और बेल आइकल को ट्रेस कर दीजिए इससे हमारे दोरा बताएगए उपाए आप तक आसानी से पहुँचेंगे और तेजी से पहुँचेंगे ठीक है तो चले दोस्तों बताता हूँ आज का वह उपाय के जिससे आपको सो गुना लाब होगा एक गुना नहीं दस गुना नहीं सो गुना आपको लाब होगा काफी चमतकारी उपाय है यह उपाय आपको कैसे करना है यह मैं आपको बता देता हूँ इसके लिए आप एक white plain paper ले लें सफेद कोरा कागज आप ले ले और इसमें लाल इंक से आपको लिखना है एक थोड़े छोटे अक्षरों में उससे थोड़े बड़े अक्षरों में आपको थोड़ी जगा छोड़ करके लिखना है 10 और उसके बाद में थोड़ी सी और जगा छोड़ कर उससे भी बड़े अक्षरों में आपको लिखना है 100 सबसे छोटे अक्षर में आपको एक लिखना है फिर बीच वाला 10 आपको थोड़े बड़े अक्षर में लिखना है और 100 आपको सबसे बड़े अच्छर में लिखना है इस तरह से आपको लिखना है एक थोड़ा सा इस पेस छोड़ करके 10 और थोड़ा सा इस पेस छोड़ करके 100 इस तरह से आपको लिखना है इसको लिख करके आप अपने पर्स में रखें अपने जेब में रखे अब आप क्या करें कि जब भी आप किसी के साथ में पैसों का लेंदेन करें तो एक दस सो एक दस सो ऐसा मन ही मन सोचते हुए करें कि आप ये जो कुछ भी व्यपार कर रहे हैं पैसा ले रहे हैं या पैसा दे रहे हैं ये आपको सो गुना हो करके सो व्यक्तियों से मिलेगा. जब भी आप किसी को धन दे रहे हैं, ये सोचें, जब भी आप किसी से धन ले रहे हैं, तो ये सोचें कि ये सामने वाले व्यक्ति को भी ऐसे ही प्राप्त होगा. सब के कल्यान की भावना करें साथ ही साथ मैं आपको बता दू जो एक का अंक है वो सूर्य का अंक है और सूर्य व्यक्ति की प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी करता है मान सम्मान में बढ़ोतरी करता है तो जब आप किसी को इस तरह से मान सम्मान प्रदान करेंगे प्रतिष्ठा प्रदान करेंगे उसकी value बढ़ाएंगे तो automatically ऐसा माना जाता है कि जो चीज आप लोगों में बाड़ते हैं वो कई गुना हो करके आपको मिलती है ये संसार का बहुत ही सामान्य नियम है अती सामान्य नियम है तो जब आप लोगों के कल्यान की भावना करते हैं अती कल्यान की भावना करते हैं तो ये बहुत अधिक हो करके आपको भी return मिलती है एक तो ये रीचन है कि ये अंकों से जुड़ा हुआ है सुर्य का अंक है और दूसरा मैं आपको बता दूँ जो hundred है, so है इसको पूर्ण अंक माना गया है प्रतिसत माना गया है हम जिस किसी का भी जब भी प्रतिसत निकालते हैं तो सो के मुल्यांकन पर ही निकालते हैं तो इसको संपूर्ण अंक माना गया है तो जब भी आप किसी से पैसा ले तो ऐसी भावना ऐसा कामना करें कि इसके पास में ये कई गुना हो करके लोटे हैं और जब भी आप किसी को पैसा दें तो इसा सोचें कि ये सो व्यक्तियों से सो गुना हो करके मेरे पास में लोटे हैं अभी जो कागज की चिट बनाई है इसको आपको सो दिनों तक अपने पास में रखना है और दिन में तीन बार इसको आपको रेगिलरली दिन में तीन बार सुबह इसनान करने के बाद में दोपहर में बारा बुजे के आसपास आपको देखना है वो रातरी को सोते समय ये तीन समय आपको देखना है और सो दिन तक लगातार इसको अपने पास में रखना है सो दिन में ये नंबर एक्टिवेट हो जाएंगे कोई भी क्रिया होते जैसे मैंने बताया कि आपका जो अचेतन मन है उसमें यदि लगातार कोई भाव आप डालते रहते हैं डालते रहते हैं तो एक दिन वो भाव इतने ठोस हो जाते हैं कि फिर उसको तोड़ना नामुम्किन हो जाता है तो इसी तरह से लगातार सो दिनों तक जब आप ये भाव अपने भीतर पेदा करेंगे तो ये जो भाव की तरंग है ये संपूर संसार में आप जिस किसी से भी मिलेंगे वहां तक ये फेलेंगे व्याप्त हो जाएंगे तो आपकी जो मंसा है वो फलीबूत होगी आपके अनेका अनेक काम चलने लग जाएंगे अनेकों लोगों के पास से आपके पास में धन आना प्रारम हो जाएगा सो दिनों के बाद में जो पर्ची है इसको आप किसी बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें किसी मंदिर में रख दें या किसी पवित्र पेड़ के नीचे रखते हैं ठीक है तो चलिए दोस्तों अभी सी उपाय के साथ मुझे दीजे विदा और आप लोग देखते रहें दिवे प्रिकास और अपने जिवन में लाबानवित होते रहें धन्यवाद